Great Morning Dears, हम कर रहे हैं differentiation class 11th का mathematical tools chapter है और physics पढ़ रहे हैं, मिल रहे हैं arty academy पे एक YouTube पे बहुत बहुत अच्छा और revolution लेगे आने वाला एक channel है इस साल हम इतना काम करेंगे साथ में कि इस session के end में आपको बता चलेगा कि एक platform होनो तो best platform है YouTube पे जो आपको अच्छा बना रहे हैं, अच्छा content बढ़ा रहे हैं मेरा नाम अजीत सिंह है, मैंने आईटी कांपू में बहुत सारा समय इपताया है, आईटी कांपू के professors के साथ, पढ़ाई करके वज़ फिसिक्स क्लास 11 की physics हम पढ़ रहे हैं, physical word हमने complete किया, physics की थोड़ी बहुत जागदारी लिए किस तरह पढ़ना उसकी अप्रोच को जाना physics को पढ़ने के लिए mathematics की बहुत जबत पढ़ती है, क्योंकि किसी भी तरह की theory की modeling मे, mathematical modeling is very important और उस mathematical modeling के लिए mathematics में use होने वाले फंडाज, उनके concepts बहुत important हैं, हम physics में एक chapter डिवलप्टर देते हैं और नाम देते है mathematical tools और इसमें different mathematical concepts जो physics में बहुत जादा इस्तमाल होंगे, उनको उतना detail में तो नहीं जितना math में पढ़ते हैं, लेकिन physics में जो aspect उसका इस्तमाल फिलार हम लोग function जा चुके थे, equation समझ चुके थे, graph बना लिये थे, straight line graph, especially हम लोगों ने किया था, समय आने पर, parabolic graph भी आपको उढ़ाया जाएगा, dancing curve एक सेटरा भी चीज़े होती हैं, लेकिन physics में इतनी इस्तमाल नहीं होती, इसलिए मैं उस पर बोला नहीं है बिल्कु हम कर रहे थे, differentiation जो मान लीजे कि physics पढ़ते हुए, maths जितनी इस्तमाल होगी, इसमें core concept है, core concept है, जी नहीं, core concept है, मान के चलिए, differentiation के बिना, आप 11-12 की physics होने नहीं वाली है, तो यह जाना पहुत ज़रोगी, दो lectures हम बढ़ चुके हैं थे, differentiation के यार को, तो basic differentiation क्या होता है, सी पुछे standard formulas हम लोगों ने यार कर लिए तेकर नहीं यार कियें, तो पुराना lecture देखो, उसमें सारे formulas सिखाएं, और उन formulas चे बनने वाले quotient सिखाएं, distribution सिखाया है, बहुत practice कराई है, यह 20-20 सवाल एक lecture में कराएं, तो आप जाकर कर देखेंगे, बहुत कम टाइम में, बहु पुरिदार concepts हैं, और function के अंदर function सीखेंगे, हम बोलेंगे chain rule सीख रहे हैं, चलिए शलू करते हैं, मेरे नाम है अजीट सिंग, हम विल रहे है, आप देखिए, फॉलो करिए, आज के lecture भी शुरुआत, कहानी है chain rule की, chain rule क्या है, बहुत क्यूं पढ़ रहे हैं इस chain rule को, तो समझाता हूं, chain rule क्या है, बहुत ही विशेश topic है chain rule, मान लीजे कि कोई एक function है x का, और वो directly x पे depend नहीं करना, वो किसी दूसरे function के हिसाब से चल रहा है, यह क्या बखवास बता रहे हैं, अजीब सी बाते हैं, तो वो ही समझ नहीं आ रहा था, कुछ difficult होगा ही, मैं परशा देखो, y is a function of x, दिखाई दे रहा है, यह एक function है, one function, और जो यह है, यह कोई दूसरा function है, आपको दिखाई दे रहा है कि f जो है, एक function, directly x पे depend नहीं करना, जबकि जो g वाला function है, notation बदल दियां से पूर कुस नहीं, वो directly x पे depend करना है, और f जो है, वो g of x पे depend दर है, प्राइब अपला function के अंदर function लिग दिया है एक function है fx और उसके अंदर लिग दिया जी x तो function x पर depend आ करके एक x के दूसरे function पर depend रता है कि यह क्या बगवास है यह क्या बगवास है बताते हैं example के तौर पर मान लीजे आप अभी तर पढ़ते हैं sin x पर मैं sin x ना लिखकर इसको लिख दूस sin और अंदर में e raise to power x हाओ यह क्या है x की जगे e raise to power x आ गया यह जो e raise to power x आ गया आपके सामने आप देखो तो यह जो लिखा हुआ है इसको हम बोल रहे है g of x और यह जो चीज है यह हमारा वो है f clear है f of g of x एक function के अंदर दूसरा function लिखा है और हमसे पूछा जा रहा है कि इस f का यानि y का differentiation बताओ कैसे होगा तो या तो यह कहानी किसकी है लिखा हुआ है आपके सामने बहुत अच्छी तरह है मनें लिखकर रखा है यह कहानी है function के अंदर function की f के अंदर एक function है एक और function है g एक function के अंदर दूसरा function है और total का बताना है differentiation कैसे करेंगे काम आए सिपते हैं function के अंदर function देखो क्या समझाएगा, f एक function है, x का, clear है, जो की एक दूसरे function जिसको हम gx बोल बहें हैं, उस पर different करता है, और फिर हम f का differentiation निकालना चाहिए, करने का तरीका क्या है, करने का तरीका यह है, कि जो अंदर लिखा है function, उसको मान ले u, क्या मान ले, u, अच्छा, फिर क्या करे तुम से पुछा गया है, y' निकालो की दिखा, what is y' जब भी कभी dash बला दें, तो दिमाग में रगना की differentiation बहने को बोल रहा है, अच्छा, अच्छा, मतलब dy by dx बोला, हाँ, dy by dx बोला, पर sir, f के अंदर तो x है ही नही, f के अंदर तो gx है, तो क्या अफरक पड़ता है, gx क इसको माना u, अच्छा, तो इक कानू करो, y को यानि f को, u के respect में differentiate करो, मतलब इसी को u बना कर, differentiate करो, कर लिए, multiplied by, जो अंदर वाली कहानी है, यह जो u बनाया आपने, जिसको आप gx बोल रहे हैं, इसको x के respect में differentiate कर लिए, हाँ, कर लिए, और multiply करा दीजे, कर दिए, du, du आप या dy by dx, हाँ, असान है, function के अंदर function लिए, तो अंदर वाले को u मान, फिर u के respect में पूरे function को differentiate कर दे, कर दिए, उसके बाद जो अंदर आपने u बनाया था, उसको x के respect में differentiate कर दीजे, कर दिए, अब क्या करना है, यह दोनों से differentiation को multiply करो, तो multiply करने से u और u कर जाएगा तो end में आपका answer dy by dx आएगा, इसको कहते है, chain rule, अब इस chain rule को में एक short trick से भी बढ़ाऊंगा, लेकिन पहले आपको इस पंडे से जो logical पंडा है, इससे differentiation हीर सारा करके दिखाऊंगा, इसके बाद इसका एक short trick बढ़ाऊंगा, खलाल, कहानी है chain rule की, यह कहानी function के अंदर function की ही है, f एक function है x का, लेकिन वो directly x पे depend नहीं कर रहा, वो एक x के दूसरे function जिसको हम gx नाम दे रहे हैं, उसको पर depend करता है, करने का तरीका है, जो अंदर है function, उसको मानेंगे u, और बाहर वाले function का u के respect में differentiation, और जिसको माना u, उसका x के respect में differentiation, और कर देंगे इन दोनों का multiplication आजाएगा, divide by dx, कर दिया आपने differentiation, क्या यह इतना ही है, हमें किस से याद रहे का, इतना थोड़ी समझ आता है, practice से आता है, हाँ, practice से दो आता है, करते हैं, आओ, consolidate the concept, यह क्या होता है, मजबूत करो यार अपने आपको, आओ, देखो, क्या बोल रहा है तुमसे, कह रहा ह function के अंतर function नहीं देते हैं, मजमत, आपने जो differentiation परण रखा है न, वो y is equal to sin x का परण रखा है, और आप कहते थे, divide by dx लिखो, तो आप कहते थे, d by dx of sin x, और किसका होता का हमारे पास answer cos x, लेकिन यहाँ x की जगे पे simply x लिखा था, पर आज की तारीफ में x की जगे क्या लि x लिखा है, function बदल गया, simple x लोड़ी है, अब कहानी change हो गई, जब change हो गई, तो फिर वो ही अपना u वाला funda लगाता है, जरा इसको areas कर देते हैं, मैंने आपको लिख के खाया सिर्फ दिफरेंस बताने के लिए, तो क्या करें, जो कुछ भी मेरे function के अंदर, sin x ए, यह f है, अब तुम्हारे पस दो बाते बचिए, एक by by du find करना, और एक by by dx find करना, और फिर इन दोनों का multiplication करा देना, clear देनी बात, तो जो function के अंदर function दिखेंगे, अगर वो symbol x नहीं है, कुछ भी हो, जलो लिखा हुआ है, उसको क्या मांग ले, u, बस, आओ, खेले, by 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 du, का मतलब हुआ, d by du of sin u, देखो, यहाँ u है और यहाँ u है, और यह तो sin x का differentiation जैसा हो गया, तो यह बन जाएगा cos u, यह बन गया सहाब आपका cos u, यह कैसे cos u बना का, जैसे अगर यहाँ x और यहाँ x होता तो बनता sin x, यहाँ u और यहाँ u है, कोई दूसरा function अंदर जिंद आपने क्या मान रखा है, u की जगे आपने मान रखा है, 2x, अच्छा, 2x माना इगा, हम माना दो है, 2x, तो हम इसको लिख लेते है, cos 2x, क्योंकि जो 2x था, इसी को तुमने gx माना था, और यह gx जो है, वही को तुमारा u है, तो हम कह देते है, letter, ठीक है, और फिर du by dx क्या है, तो हम लिखेंगे d by dx, और u की जगे क्या लिखना है, यह value जो की है 2x, तो हम लिखेंगे 2x, 2 constant के बाहर आजाएगा, लिखा जाएगा, d by dx of x, और dx by dx तो 1 होता है, हम लोगों को formula भी आदे, तो इस तान सरा गया है, अब बस दो चीज़ों का differentiation कराना है, multiplication कराना है, वह d by by du, multiplied by du by dx, आपको पता है, कि यह value जो होगी, वो dy by dx के बराबर होगी, du, du रिपट लेगे, और हमारे पास जो answer आएगा, वो आएगा, इस तान सरा multiplication कराना हो, तो ऐसे लिखती है, और फिर लिखा गया, cos 2x, तो dy by dx तान सरा, cos 2x, समझा है कैसे किया, इतना मासा है, ठीक ह older कर दिये, similar है, खुद से कर दिया, अच्छा लएगे, समझ आएगा, तो मज़ा आएगी, हाँ देखों करके, सबसे पहली बात, तो हम लोगों ने लिखा y is equal to f of gx, क्या ऐसा ही function हम लोगों घूंड रहे थे, हाँ घूंड रहे थे, और हमारे question में जब तुम y की value होगे, तो लिखा होगा, pause और अंदर 2x, तो ऐसी feeling आती है, यह चीज f का काऊं कर रही है, और जो अंदर पूरा लिखा है, यह g of x का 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 म कर रही है, अं टंम क मैं खहि हो, तो यह, g of x का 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 म कर रही है, तो तो तुमने कहे दिया जो GX है, उसी को तो तुम यू मान लेते हो, तो तुम कहते है, हाँ हाँ GX को यू मान लेते हैं, तो यू की वेल्यू कितनी लिखी तुमने है, 2X, अच्छा, तो Y का फर्मॉला क्या बन गया, Y का फर्मॉला बन गया, cos u क्या माँ लिया अब तुमने क्या निकालना है तुमने निकालना है dy by du क्यों दो ही चीज़ों निकालनी होते थी dy by du और दूसरा du by dx और यही चीज़ हमारी होती थी dy by dx तो कुछ खास वोड़ी करना है dy by du निकालना है dy by du into cos u तुम कहो कि यहां है U और यहां भी है U, U का differentiation U की respect में यह तो cos x का differentiation जैसा है, तो minus sin x होता है, तो हम लोग लिप देंगे minus sin x नहीं U, क्योंकि पंचल किसमें है, U में, पर तुम कहो कहें कि नहीं नहीं, हमें तो U की value substitute करनी है, U किसे माना 2x को, तो substitute W, 2x को, क्या निकाल लिया बिटा आपने, dy by d, अच्छा है, दूसरी चीज़ क्या बची, वो बची du by dx, du by dx, तो तुम लिखा d by dx of U, U क्या मान रखा है, 2x मान रखा है, तो चुछ चाप से लिखेंगे यहां में, 2x, आप देखें, 2 constant पे बहार आ जाएगा, तो लिखेंगे dx by dx और dx by dx तो 1 होता है, क्योंकि हम पहले भी कर चुके हैं इस बात को, तो हमारा आंसर आया, 2, आपके पास, dy by dx की value की जगेर पे आंसर हुआ करता था, dy by du, आप फाइंड कर चुके हैं, multiplied by du by dx, ये भी आप फाइंड कर चुके हैं, dy by du लिखा हुआ है, आपने minus sin 2x, और multiplied by du by dx आपने निकाला है, 2, तो मेरे पास अंसर आया है, minus 2 sin 2x, ये आपका आंसर, असान है, ठीक तो मसा है, और के रहते हैं, प्रैक्टिस ही है, आजरा आज कुछ खास नहीं है, प्रैक्टिस ही कर भी नहीं है, मेरे डिफ्रेंसियेश आप देखे हैं कि आपका जो दिखा हुआ फंक्शन होता है, वो y is equal to e की पावर x होता है, लेकिन आज की तारिक में ये e की पावर x नहीं है, e की पावर 2x है, तो फिर ऐसा देखने में पदा चलता है, कि इस पूरे प्रॉब्लम में, जो gx है, जिसे हम u मानते थे, वो 2x ह हो चुका है, तो जो y का फॉर्मूला है, इसको हम लेट करते हैं, और जो y का फॉर्मूला है, वो बन जाएगा, e की पावर u, हाँ, जा गया, यह तो e की पावर x जैसा दिखाई देना है, इसका differentiation तो आता है, आता है तो शुरू करतो, सबसे पहला काम क्या है, तुम जानते हो कि dy by dx की गली होती है, dy by du multiplied by du by dx, तो चुब चाप से पहला portion, that is dy by du, यह निकालने की कोशिश करो, तुम लिखो कि d by du of y, और y की गली तुमने u के term में क्या लिखी होई है, that is e raised to power u, तो तुम लिखो यहाँ पे e raised to power u, और दुनिया इस बात को जानती है, कि जो e की पाव x होती है, e की power u, e की power t, जो भी आपने function ले रखा है, अगर same variable के respect में differentiate करेंगे, तो e की power में change नहीं आता, अच्छा, नहीं आता तो क्या लिखिया जाएका, इसका differentiation simply e की power u, इसका कारण क्या है, कि आप लोगों को पता है, कि d by dx of e की power x is nothing but e raised to x, इसी तरह d by du of e raised to u is nothing but e raised to u, इसी तरह d by dt of e raised to t is nothing but e raised to t, ये variable-variable same रहेंगे, तो फिर कोई change नहीं आएगा, अच्छा, फिर कोई काईगा, नहीं हमें तो u की power u रखे दो, हमने गए u कितना माना था, तो लोगे 2x, हम लिख देंगे e or 2x, अच्छा लागा, फिर क्या था है, d u by dx, ये दूसरा हमारा फिर दुनिया कहेगी कि 2 बाहर आ गया, d by dx of x, अरे ये तो 1 होता है, तो answer आ है, मजा है, it's easy, अब जो हमारा dy by dx है, उसका formula होता है, dy by du multiplied by du by dx, अब dy by du को देखो, तो पहला डंग तुमने निकाल रखा है e की power 2x, और dy by dx तुमने निकाल रखा है 2, तो मेरा answer आ रहा है, 2 into e raised to 2x, and this is your answer, चमगी ये बाद, करता जाना, देखते जाओ, consolidated को काम आए, तब बहुत काम आए, तब बहुत काम आए, अबला, क्या कहना चाहता है, तुम से चो कह रहा है, वो बहुत खास बात है, सीखोंगे तो अच्छा लगे ता, square लगा दिया, अरे तो bracket लगा दिया साइन केंदर तो x ही लिखा है, लेकिन साइन का square हो गया, इसको कैसे solve करें तो चिंता लगारो, सबसे पहले तुम मानो कि या ये bracket केंदर की जो पूरी quantity है, इसी को मानो कि ये u है, उसका कारण है कि पूरे u पर square लगाऊ है, तुम किसे क्या मानोगे, तुम देखो किसे क्या मानोगे, तुम मानो, जो gx है न, वो जिससे तुम u consider करते थे, उसे simply sin x लिख दो, जब तुम इसे simply sin x लिख दोगे, तो तुम्हारे लिए जो y का function बनेगा, वो बनेगा u की power 2, ऐसा क्यों ऐसा तुम, और sin x का whole square है न, और sin x की जगे, पूरे की जगे और तुमने u लिख तो यह बन गया u का square है, और इसका differentiation हो आता है, हाँ आता है, तो क्या करने, और जो dy by dx होता है, उसको दो parts में split करते हैं, पहला कौन सा, dy by by du, multiplied by du by dx, तो कुछ खास मत करो, पहला part दिकाना, और लिखो, dy by du, तुम कहोँगे d by du of y, y का मतलब ये function, ये function का मतलब u square, और तुम हमें पता है, कि d by dx of x raise to n का formula होता है, n बाहर, x की power n-1, इसी तरह, d by dt किया जाए, और x की power t लगाया है, t की power n लिखा जाए, तो हम n बाहर लेंगे, और लिखेंगे t की power n-1, इसी तरह, d by du लिखें, और u की power n लिखें, तो लिखेंगे n बाहर, u की power n-1, basically, उस x की जगे पे, u, t, z, कोई भी variable लगाया जासकता है, it's just a matter of fact, कि आप कौन सा value है, पसंद कर रहे है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं variable, तो कोई भी लिखा जासकता है, तो हमने u लेख लिया, अब साहब देखो, power जो है, वो बाहर आ जाएगी, और फिर u की power 2-1, तो simply, यू की जो value है, वो put कर देनी चाहिए, हमने u किसे मान रखा है, sin x, तो जो पहले portion का differentiation है, वो आ गया है, 2 sin x, बहुत अच्छा लगा, दूसरा portion क्या होता था, दूसरा portion is u का differentiation होता था, x के respect to, तो मैं यह गर लिखा, जब u by dx लिखो गे, तो du by dx लिखते हुए, क्या होगा, गौर से सोचो, तो तुम लिखो के d by dx of u, अब u की जगे किसे लिखना है, u की जगे लिखना है, इस sin x को, तो चुप चाहब से उठा के डाल दीजिए, sin x को, अरे, sin x तो हमें आता है, यह तो cos x होता है, तुमने का, cos x, फिर तुमने कहा कि जो dy by dx है, इसकी value तो dy by du multiplied by du by dx ह तो dy by du अगर देखो, तो जो पहला portion है, वो 2 sin x है, multiplied time, तो दूसरा portion dy by dx है, वो cos x है, तो बेटा यह तर क्या लिखो के तू, cos x, तो तुम देखो के तो लिखा है, 2 sin x cos x ता, यह तो sin 2 x लिखा है, तो हम लिख देंगे, sin sin 2 x, ऐसा कि हमें, क्योंकि हमें फॉर्मूला याद है, कि sin 2 x का उतलब होता है, through sin x multiplied by cos x, यह फॉर्मूला है, अगर नहीं याद है, तो भईया याद कर लो, जीवन में तो काम आता ही है, बहुत ज़्यादा ज़्यादे काम आएदा, ठीक, यह हमारा answer है, पिला, answer तो यह थ clear, आयोग समझ आया हूँ, असान है, आगे देखो, और भी कुछ है हमारे पास, यह यह problem, अचा bracket से तो deal करना है सबको, bracket से तो deal करना है, 13, bracket के अंदर वाले को कुछ मान लेते हैं, अब सबसे बड़ी परशानी है कि इसका dy by dx निकालना है, जबकि पूरे को पर bracket लगा होगा तो सबको पता है कि जो भी bracket के अंदर लिखा है, इसी को क्या मान ले, यू मान ले, हाँ, क्या दर, ले, योर gx, जिसे आप अंदर वाला function कहते थे, जिसे आप u बोल देते थे, वो ax plus b है, प्रोवाइड है कि a और b positive constants, negative values नहीं है, ठीकर, अच्छा, अब जब आपको dy by dx न dy by du multiplied by du by dx, तो पहला portion जो dy by du है, यह निकाल लेगे, और सिश करो, तुम पहला portion लिखो, dy by by du, तो इस्ता मतलब क्या होगा, dy by du of y, और y का क्या मतलब है, y का मतलब लिए, अच्छा, तुम इसको देखो, कि जो y लिखा हुआ है, वो तो तो तुमने u तो इसे माल लिया, ax plus b को, तो ax plus b बन गया u, तो y की value बन गई, u squared, तो वही सही होगा है, तो यह निकाल लिखा है, तो यह बन गया विटाब का u squared, और अभी अभी हम लोग करके आए, कि यह value तो 2u बनने वाली है, x square का differentiation के जैसा है, वाटफिल तो तो बच्छा कहेगा, व अब वो जो u की value आएगी, वो आएगी, ax plus b, क्योंकि u की value तो ने ax plus b होगी, तो यह dy by du निकाल आएगा, क्या अभी, du by dx निकाल है, du by dx से क्या मतलब, कुछ खास नहीं, इसका मतलब है, dy by dx of u, तो जो भी u माना है, इस जगे पर रख, तो differentiation करो, u किसे माना है, वो देखो, तुमने u मान रखा है, यह, ax plus b, अब तुम्हें पता है, कि जो differentiation होता है, वो मामूली आदमी नहीं है, distribute होता है, तो तुमने distribute कर दिया, जब distribute किया तो तुमने लिखा, d by dx of a into x plus b by dx of b, जब इसको देखोगे न, पहले बाले को, तो a constant बाहर आज और dx by dx बचेगा, और plus d by dx of b constant है, और जो संख्या constant होती है, उसका differentiation 0 होता है, और dx by dx को logically बनाने वाला है, तो यह बन गया तुमने तुम्हारा a, तुमने रहे हैं, अब क्या, dy by dx आ चेका है, अब अब दिया गती से, dy by d dy by du आ चुका है, dy by dx आ चुका है, तो multiply करा लिजे, और लेकिए, dy by dx is nothing but dy by du, multiplied by du by dx, पहले बाले जो term है, इसकी value आप निकाल चुके हैं, 2ax plus b, और दूसरे बाले का जो term आपने निकाला है, वो निकाला है, a, यह आ गया, a, आपका answer है, twice of a, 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 x plus, clear value आप, this is called as chain rule, अच्छा, और आगे हैं, और आगे हैं, और आगे हैं, और आगे हैं, e की पावर sin, यह क्या बवाल है, कुछ नहीं या, e की पावर 2x किया था, similar है, का तो, out है, let, जिसे हम gx मानते थे, जिसे हम u मानते थे, वो उसको sin x मान ले, तो जो y की value होगी, वो e की power u होगी, clear value आप, ठीकता मासा, तो तुम कहते थे, कि सब जो dy by dx होता है, उसकी value जो होती है, वो तो dy by du, multiplied by du by dx होगी, पर इसका मतलब यह होगा, कि पहला portion जो इसका है, that is dy by du, यह निकाला जाए, इसका मतलब है, dy by du of y, और y की जगे जब तुम value पुट करोगे बटा, तो क्या हैगी, y की जगे यह का यह का, y के term में निकाल तो तुम लिखो के e की power u, पर तुमने का नीचे भी u, उपर भी u, तो किसी प्रकार कोई change नहीं आएगा, तो तुम लिखो के सीधा e की power u, और तुम लिखाएगा e की power u, यू पसंद नहीं है, तो जिस term में तुमने u माना था, x का, वो रग दो, अच्छा, u किसे माना था, u तो तुमने sin x को माना था, पच्छा, आपसे इसकी value हो आगई, e की power sin x, but dy by du निखाल लिया, दूसरा term क्या था, du by dx, du by dx का मतलब d by dx of u, तो u की value पुट करके देखो, तो u की value क्या थी, u तुमने माना था, sin x को, तो तुम या रिख देते हैं, sin x, अच्छा, यहाँ भी x तो यहाँ भी x, दुनिया खुश, बार में differentiation होगा, जिना formula हमें आख है, sin x का, and that is nothing but cos x, तो हमने का साथ, cos x होगे, अच्छा, जो cos x है, दोनों factors को निखाल दी चुके हो, तो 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 तुमें क्या लिखना है, लिखना कुछ नहीं है, लिखना है, dy by dx is nothing but dy by du multiplied by du by dx, पह दूसरा वाला जो टर्म है, वो आपने, cos x निकाल रखाये तो answer आएगा, cos x multiplied by e raised to sin x, और यह जो है, क्या आपका final answer दुनने रहा है, क्या आसान है, जी आनासान है, कुछ तक नहीं, बिल्कुल आसान है, difficult बिल्कुल भी नहीं, आराम से आपका हो भी जाएगा, एक question और बच जाहिए, लेकिन अभी मैं रोखूंगा, इसलिए कि आप इसी को दुबारा consolidate करिए, यह जो problems आप lecture में आप देखेंगे, इन lecture को देखिए, गवार से देखिए, सुनिये की क्या हो रहा है, मैं बहुत हलके तरीके से पढ़ा रहा हूँ, आप बहुत बहुत तरीके से नहीं लेकिन आप इसे पढ़ें, सीखें, याद करें कि यह steps कैसे follow हो रहे हैं, उसके बाद इन ही सवालों को बिना देखे, खुद से नगाईएगा, यही सवाल, कुछ दूसरे नहीं, आपको chain rule पिल्गों दिमाग के अंदर वाली layer में set हो जाएगा, नहीं करेगा नहीं, आओ द दे रहे हैं, उसके जगे पर क्या रखते हैं मैटा, बस एक्स, तो फिर ऐसा करने पर, जो य की value वो बन जाएगी, sine of u, क्योंकि अंदर जो कुछ भी लिखा है, उसको तो u मान लिए है, जी हाँ, अब तुम से क्या पुछा गया है, तुम से पुछा गया है, dy by dx, और dy by dx का क्या करें, फिर फर्स्ट पोर्शन निकालें, फिर सेकेंड पोर्शन निकालें, पर बस पर क्या रखते हैं, तो फिर्स्ट पोर्शन की लडाई शुनू होती है, आपके टीडी स्क्रीन पर, ये रहा, dy by dx, इसका मतलब क्या है, dy by dx of y, और y की value क्या निकाल रखी हैं, आपन से भी multiplication में नहीं है, तो छुप छहाँ से, इसका बन जाएगा, cos, ये दिल्कुल वैसा ही है जैसा आप, किया करते थे, side x का differentiation, cos x का differentiation, फिलाल अगर कि इसको u पसंदना हो, तो u have considered u to be cos x, तो आप यहाँ पर उस value को substitute कर दीके, cos के अंदर आगिया, cos x, तो ये आपके dy by du की value ह what is du by dx, तो तुम कहोगे d by dx of u, what is u, u तो आपने मान रखा है cos x को, जिसे भी आपने मान रखा है cos x, तो लिग दीजे हैं, अफिर आप जानते हैं, यहाँ x, यहाँ x, दुनिया कुछ, cos x का differentiation is nothing but minus sin x, दोनों factors आपको मालूम चल गए, और जो दोनों factors मालूम चलेंगे, तो आप कहेंगे, कि dy by dx की जो value थी, वो dy by du, multiplied by du by dx थी, बहुत बहुत कुछ खास नहीं है, dy by du जो भी है, उसकी value नोगर निकाल रखी, and that is nothing but cos times, cos के अंदर cos x, multiplication में नहीं द्याल रखेगा, यह x, यह theta की जगे को पुरा-pुरा cos theta आगया है, multiplied by यह नूमर जो के dy by dx है, that is minus sin x, तो इसको पार चीदर लिकलू, तो minus बाहर लेलू, sin x को पहले लिकलू, multiplying cos और theta की जगे, यह x की जगे रखेगा, cos x, and this is your nothing but final सुंदर सा भ्यार आंसर, बंदा होगे है, check, अच्छा है, तो यह है आपका chain rule, समझ है, करना थे, function के इंदर function दिखाई थे, chain rule दिमाग में चमक जाना चाहिए, उसके बाद, जो अंदर function गुशा होगा है, उसको यू मान लीजिए, तो f u के term में चीज़े आ जाएंगे, फिर dy by du निकल लिए, फिर dy निकल लिए, इन दोनों फैक्टर्स का multiply कर देजिए, आपका derive idx सामने आ गया है, तो यह है recipe, function के इंदर function solve करने की, एक बर ज़र recall करो क्या जब लोगों जे क्या किया, सबसे पहले आपका स्वाधत किया, थुड़ा बहुत बदाया, भाई, share कर ले ना कर या, share है, काम आए यह है, जो लिखा वो बताया सामने, इस formula है, उसके बाद यहां कर आए है, यह function के अंदर function भी तो आपको function के अंदर function देखना चाहिए, और वो आपको यह देखकर पुली नहीं आएगी, यह form आप पहली बार देख रहे है, इसलिए आपको इस तरह का example देखके समझाया है, इसमें fx के है और gx के है, उसके बाद हमने का कि f जो है, उसको define के से के है, मैं हिंदी में लिखे स्लिए लाया हूँ, कि आपको clear रहे है कि जैसे बोल चाल की भाशन में सिखाना है, वैसे सिखाना है, इसकी technical language math में सीखना, physics में जो काम आएगा, वो तुमारी memory काम आएगी कितना मैद याद है तुमको, यह fx function है, जो बाहर लिखा, वो x का ही function है, लेकिन fx के दूसरे function gx पर depend भी करता है, ऐसा कुछ दिखाई दे, chain rule जमकना चाहिए, पहरी problem, दूसरी problem, थीसरी problem, चौथी problem, पाश्वी, चट्वी, साथी, और बस lecture complete, तो आज का lecture पीटा है, यही पढ़ाने की इच्छा नहीं है, आपको consolidate भी करना पड़ेगा, thanks for watching, लिखकर ज़रूर आते हैं, ताकि आपको शुप्रिया की आजा, हमें देख रहे हैं, आप हमार मनोगर बढ़ता है, आपके concepts जबलब होते हैं, आपको बहुत पाइदा होगा, अगर साथ को हमें देखें आपके बिद्र की सीखें, मिल जोगी कर आगे बढ़े हैं, मेरा नाम है इंद्रजीत सिंग, आईटी कानकूर के अच्छे-च्छे, बहुत बड़े, शांदार प्रोफेसर, क्या ही रुपतार सम्मान में क्या थाजाए, बहुत बड़ी अस्ती, ऐसे बहुत सारे प्रोफेस काफे को सीखा है, फिजिक्स पढ़ी है, आईटी का आपको में तो, सिखाने आएं आएं आपको, आईटी का आईटी में, पूरे साल ये लॉंग लेक्टर सीरीज चलेगी और आपको सिखाया जाएगा और हम पढ़ रहे होगे, सबसे पहरा सबजेक्स, मैथ्स, केमिस्ट् और बायोलेजी तो, ये चारू सब्जेक्स पढ़ेंगे, क्लास 11 के लिए और क्लास 12 के लिए, फिलहाल हमानी लेक्टर सेरीज ये 11 की चल रहे हैं, इसके पैरले 12 की भी चल रहे हैं, तो जो भी आपके संबंदी रिशदार, दोस्त, सीनियर, जुनियर, जो भी हो, 11, 12 के र Thank you.